अगर आपके पास भी कोई सची घटना पर आधारित कहानी है तो आप हमें भेज सकते हैं हम आपकी कहानी लोगों को सुनाएंगे अगर आपकी कहानी लोगों को अच्छी लगती है और लोग उस पर कॉमेंट और लाइक करते हैं तो हमारा चैनल आपको एक गिप्ट देगा मित्रो काली डायन की कहानी सुनने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें ऐसे ही कई प्रकार की कहानियां हम आपको सुनाते हैं आईए शुरू करते हैं काली डायन की कहानी कहते हैं कि एक गाउं में एक औरत रहती थी उसका कोई भी पुत्र नहीं था और वह गाउं के सरपंच की पतनी थी परन्तु उसके कोई पुत्र न होने के कारण वह बहुत उदास रहती थी एक दीन वह अपने दरवाजे पर बैठी हुई थी तभी वहां से कोई साधू गुजर रहा था उसने उससे भिक्षा मांगी तथा कहा कि मैं भविश्य देख सकता हूँ उसने कहा क्या आपकी कोई संतान नहीं है उस इस्त्री ने कहा आपको गुरुवर इस सब कैसी पता है मे क्या करूँ मैं बहुत परिसान रहती हूँ कि मेरी कोई संतान नहीं है तो उस साधू ने कहा कि चिंता मत करो भगवान ने तुम्हारे नसीम में कोई संतान नहीं दी है प्रंतु मैं एक उपाय बताता हूँ जिससे तुम्हें संतान प्राप्ती हो सकती है तो उस साधू ने उसे उपाई बताया कि तुम्हें रात्री के समय एक बर्गत के पेर के नीचे किसी ऐसे लड़के की बली देनी होगी जो अपने माता पिता का एक लोता संतान हो और उसकी बली देने के उपरांत तुम्हें उसके सर का बाल अपने पल्लू में बांध कर रखना होगा तथा उसके खून के दो बूंद तुम्हें पीने होगे उस इस्तरी ने कहा ठीक है मैं यहां अवश्य करूंगी एक रात्री को उसने अपने ही देवरानी के पुत्र को रात्री के समय बर्गत के पेर के नीचे ले गई तथा उसका गला काट कर उसके वाल अपने आचल में बा पीकर और उसने काली आत्माओं से प्राथना की के है काली आत्माएं हमें वर्दान दो हमें पुत्र दो मैंने आपके लिए बली दी है वह कहकर घर चले गई सुबह गाओं में बहुत सारा हरकंप मच गया हल्ला होने लगा कि ऐसा ऐसा घटना घट गई सरपंच के भतीजे क सं tenants कि मृत्तू हो गई है है लोग वहां दौर गए सरपंच भी महां दौर के गया वहा भाई भी उसका दौर के गया देखा तो उसका पुत्र अपने घर को गया तो देखा उसकी पत्नी अच्छे अच्छे पकवान बना रही है तो था खुस है तो उसने कहा कि अपना सकता था उस समय वह अंदर गया तो उसने देखा कि उसकी पतनी के वस्त्र रक्त से सने हुए हैं तथा बगल में तलवार रखा हुआ है उसने समझ लिया कि इस करतूत में मेरी पतनी का हाथ है प्रन्तु वह उस समय उसे मार न सका उसने कहा मैं इंतजार अवश्य करूँगा प्रन्तु इसे एक दिन सवक्य अवश्य सिखाऊंगा ऐसा करकर वह सोने चला गया दूसरे दिन गाउं में तरतरकी घटनाय घटने लगी किसी दिन किसी का बैल मर जाता था किसी दिन किसी का पुत्र मर जाता था किसी दिन किसी का कुत्ता मर जाता था इसी प्रकार रात में अनुको घटना एक घटने लगी तद उप्रांत लोगों ने तरह तरह की अफवाय बना ली प्रंतु एक रात जब सरपंज सो रहा था तो उसे दर्वाजा खटकने की आवाज सुनाए दी जब उसने देखा कि एक औरत चली जा रही है बरगत के पेर की तरफ तो उसने सोचा इसका पीछा किया जाए उसने उसका पीछा प्ररम्ब कर दिया उसे पता चल गया कि वह उसकी पतनी ही है प्रंतु उसने उसे टोका नहीं एक पेर के पीछे जाकर चिप गया और देखने लगा कि क्या कर रही है वह वारत तब देखता है कि वह वारत एक बच्छडे को खाये जा रही है उसके पूरे सरीर में जुन्जुनाहट उत्पन हो गई प्रंतु उस समय उसने कोई निर्ने नहीं लिया और पूरे गाउं में जाकर उसने कहा कि मैंने डायन को देखा है चलो डायन को आज मार देते हैं सब लोग लाठी लेकर वहां पहुंच गए देखते ह तो वह क्या सरपंच की पतनी ऐसा कर्म कर रही है तब तक सरपंच ने कहा देख क्या रहे हो मारो इसे और खत्म कर दो इस डायन को लोग जब उसे मारने के लिए दोरे तो वह उस कुए में गिर पड़ी कुए में गिरते समय उसका आचल एक लकड़ी से फस गया तथा कुए में वह लटक गई तो उसने चिलाना सुरू किया कि मुझे बचा लो तो लोगों ने कहा तुमें तुम्हारे कर्म की सजा मिल रही है छोड़ दो इसे इसी प्रकार यह मर जाएगी लोगों ने उसे वही छोड़ दिया वह मरते मरते कह गई मैं तुम लोग का जीना हराम कर द करके समसान बरा दूंगी कुछ दिन तक तो सब ठीक बीता प्रंतु कुछ दिनों बाद कुए का पानी सुखने लगा गाओं के नलों का पानी सुखने लगा लोग तरह तरह करने लगे जब उस कुए में देखा तो वहाँ पानी था लोगों ने सोचा कि इस कुए से ही पानी पिया जाए जब लोगों ने उस कुए से पानी पिया तो कई तरह की बिमारियां लोगों को लगने लग गई किसी को चर्क हो गया किसी को बिमारियां हो गई तरह की कोई मरने लगे किसी का सरीर गलने लगा कोड फूट गए इस प्रकार से कई बिमारियां होने लगी तब पानी के बुन्द बुन्द के लिए तर्शा दूँगा तुम्हारे पूरे गाउं को मैं समसान बना दूगी तो मैं आ गई हूं वापस और तुम लोगों को बरबाद कर दूगी मैं लोग भागने लगे डरने लगे क्या करें, कुछ दिनों बाद वहां से एक संत गुजर रहे थे, लोगों ने संत के सामने अपनी पूरी दुवधा का सुनाई, संत ने कहा चिंता मत करो, मैं उस काईल डाइन से तुमारा पूरा पीछा छुडवा दूँगा, संत कुवे में उतर गए, और उतर कर जब देखा तो कुवा पताल की तरफ जा रहा था, संत उसके नीचे जाते रहे, जाते रहे, जब देखने लगे, कि वहां पे एक डाइन बैठी हुई है, बाल उसके खुले है, जब डाइन के उपर उन्होंने हमला किया, तो डाइन उहां से गाइब हो गई, और साधू नीचे गिर हतियार से मार गिराया, तथा उसके सब को जो सर चुका था, उसे उपर लेकर आ गए रथा, लोगों से कहा कि इसे तुम जला कर नश्ट कर दो, तुमें मुक्ती मिल जाएगी इस काली डाइन से, लोगों ने वही किया, और उसका सरीड जला कर खत्म कर दिया, तब लोगों क काली डाइन से मुक्ती मिल गई, और लोग हसी-खुसी जीवन जीने लगे, कभी-कभी सद्गुरु भी भगवान का ही रूप होते हैं, इस कहानी से हमें यही प्राड़ना मिलती है, अगर आपके बाद भी कोई कहानी है, तो आप हमें सुना सकते हैं, हम आपकी कहानी लोग